पश्चिमी सिंहभूम जिले के सामाजिक विज्ञान विषय से जुड़े शिक्षकों के द्वारा गठित PLC social science group में पुनः आठवीं कक्षा के बच्चों का एक बार स्वागत। बच्चों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये वीडियो क्रमांक दो है। इसके पहले एक वीडियो हमने आठवीं कक्षा के लिए तैयार किया था। अब आपके समक्ष ये दूसरा वीडियो है और इस दूसरे वीडियो में हम लोग आठवीं कक्षा का जो पहला चैप्टर है, पहला पाठ है, आधुनिक काल में भारत का इतिहास, इसकी हम शुरुआत करने जा रहे हैं। बच्चों, मेरा संक्षिप्त परिचय है। मेरा नाम Rakesh Kumar Srivastava है। मैं शिक्षक हूँ आदर्श मध्य विद्यालय BARAJAMDA, प्रखंड नोआमुंडी में। बच्चों, आज आठवीं कक्षा की इतिहास पुस्तक का जो पहला चैप्टर है, आधुनिक काल में भारत का इतिहास, इसका हम औपचारिक शुरुआत करने जा रहे हैं। तो बच्चों, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, यहाँ हमने उद्धृत किया है, ध्यान से आप भी देखें और पढ़ें। कल्पना कीजिए कि सत्रहवीं शताब्दी का कोई व्यक्ति किसी करिश्मे से पुनः जीवित होकर आज की दुनिया में पहुंचता है। उसे आज की दुनिया उसकी अपनी सत्रहवीं सदी की दुनिया से काफी बदली हुई नजर आएगी। उसे अपने समय की कुछ इमारतें आज भी खड़ी दिखाई दे सकती है। उनमें से कुछ इमारतें खंडहर के रूप में भी दिखेगी। बच्चों, आगे सुनेंगे। तो हमने कहा कि सत्रहवीं शताब्दी का कोई व्यक्ति यदि किसी चमत्कार से आज उत्पन्न हो जाए, आज हमारे समक्ष आ जाए, तो वो क्या देखता है और क्या अनुभव करता है, इसी बात से इस चैप्टर की शुरुआत की, की गई है। तो इसमें बताया गया है कि उसे उसे अपने समय की कुछ इमारतें आज भी खड़ी दिखाई दे सकती है और उनमें से कुछ इमारतें खंडहर के रूप में दिखेगी, तो कुछ साबूत भी दिखेगी। साबूत मतलब सही सलामत, लेकिन अधिकांश चीजें उसे एकदम बदली हुई दिखाई देगी। वह कई नए नगरों और शहरों को देखेगा। वह यह भी देखेगा कि उनके जमाने के शहरों से आज के शहरों का स्वरूप भिन्न है। भूदृश्य, भूदृश्य मन लैंडस्केप। बच्चों, लैंडस्केप का मतलब हुआ कि धरातल पर जो कुछ भी हम देखते हैं, धरातल पे हमें जो कुछ भी दिखाई देता है, आज से 300 साल पहले जो जो चीजें दिखती थी उससे आज की परिस्थिति चूंकि भिन्न है, तो इसीलिए भूदृश्य की बात की जा रही है।
भूदृश्य भी उसे बदला हुआ दिखाई देगा, क्योंकि उसके जमाने में ना तो आज जैसे कारखाने थे और ना ही पक्की सड़कें। तो बिल्कुल सही बात है, उस जमाने में कारखाने कहाँ थे और ना ही पक्की सड़कें थी। कुछ राजा महाराजाओं के महल जरूर हुआ करते थे बड़ी संरचना के तौर पे, लेकिन आज के समान बड़ी बड़ी इमारतें, कारखाने, पक्की सड़कें, ये सब चीजें तो नहीं थी ना। बच्चों, आपको ध्यान से सुनना है और पढ़ना भी है। उसके समय के मकान भी आज के जैसे नहीं थे। बिल्कुल सही बात है, उस जमाने में मकान वैसे नहीं बनते थे जो आज आज बनते हैं। आज तो बड़े बड़े महानगरों में दस बीस मंजिली इमारतों का बनना एकदम सामान्य सी बात है, लेकिन उस जमाने में भी भवन बनते थे, राजा महाराजाओं के महल किले बनते थे, लेकिन आज की तरह वो नहीं बनते थे। सड़कों पर उसे तरह तरह की ऐसी गाड़ियाँ दिखाई देगी। देखिए देखिए ये चमत्कार उसको नजर आएगा। उस जमाने में गाड़ियाँ थी क्या? उस जमाने में गाड़ियाँ बिल्कुल नहीं थी। उस जमाने में गाड़ी के नाम पे बैल बैलगाड़ी, घोड़ा गाड़ी या रथ हो सकता था, उसके अलावा तो कुछ नहीं। सड़कों पर उसे तरह तरह की ऐसी गाड़ियाँ दिखाई देंगी जिनकी उसने कभी कल्पना भी नहीं की थी। आसमान में उड़ते जहाज को, यह लीजिए, क्या जहाज था उस वक्त? नहीं था। और पटरियों पर दौड़ती रेलगाड़ी लीजिए, और एक चमत्कार, उसको उसने क्या रेलगाड़ी देखी थी अपने युग में? आज से 300 साल पहले रेलगाड़ी नाम का कुछ था? नहीं था। वह चकित रह जाएगा। दुकानों में उसे ऐसी चीजें दिखाई देगी जिनको उसने पहले कभी नहीं देखा। तो आप ध्यान से सुन रहे होंगे कि उसे दुकानों में ऐसी चीजें देखने को मिलेगी जिसने जिसे उसने कभी नहीं देखा। जैसे मान लीजिए मोटर गाड़ियों की दुकान है, स्कूटर है, बाइक है, खाने पीने की बहुत बहुत सारे ऐसे सामान हैं जो उस युग में नहीं मिलते थे, आज मिलते हैं। उनका इस्तेमाल करना भी उसे सीखना होगा। क्या उस जमाने में साइकिल थी? नहीं थी। तो वो एक वो यदि ऐसा कोई व्यक्ति किसी चमत्कार से हमारे समक्ष आ भी जाए तो उसे वो तो पूछेगा दूसरे लोगों से ये क्या चीज है। तो यदि कोई दूसरा व्यक्ति बताए कि ये साइकिल है, तब भी उसे नहीं समझ में आएगा कि साइकिल क्या है। गाँव में उसे खेती करने के कुछ नए तरीके देखने को मिलेंगे, ट्रैक्टर देखने को मिलेगा और भी कुछ यंत्र देखने को मिलेंगे। तो क्या ये इस तरह के यंत्र थे उस युग में? नहीं थे। कुछ ऐसी फसलें भी हो सकती है जिन्हें उसने पहले कभी नहीं देखा था। बहुत सारी फसलें बच्चों दूसरे देशों से हमारे देश में आई हैं और उसका हम लोग एक तरह से खेती कर रहे हैं। बहुत सारे पेड़ भी हैं, जैसे यूकलिप्टस के पेड़ को ही देखिए, यूकलिप्टस का पेड़ जो है ऑस्ट्रेलिया से लाया गया, तो उस जमाने में यूकलिप्टस का पेड़ भारत में नहीं था। उसी तरह से उसी प्रकार समाज और राजनीति और संस्कृति में भी उसे आश्चर्यजनक परिवर्तन नजर आएगा। यहां तक तो आप जरूर समझ गए होंगे कि मैं क्या बताना चाह रहा हूं बच्चों। बच्चों, आप ये समझ रहे होंगे कि मैं आप लोगों को जो बताना चाह रहा हूं उसका विषय क्या है। वास्तव में मैं आप लोगों को परिवर्तन के बारे में बताना चाह रहा हूं कि दुनिया में जो दो तीन शताब्दियों में जो परिवर्तन आए, तो उन परिवर्तनों में परिवर्तनों का कौन-कौन सा दौर आया और ये परिवर्तन जो है, क्या ये परिवर्तन आ, रुकने वाली चीज है या कि ये सतत चलने वाली कोई प्रक्रिया है। हाँ बच्चों, ये निश्चित रूप से सतत चलने वाली प्रक्रिया है। पिछली शताब्दियों में बहुत बदलावों को हम इतिहास के माध्यम से ही जान पाते हैं। तो बच्चों देखिए, पहले के ज़माने में ए, हम लोग ये महसूस करते थे कि इतिहास जो है वो एक नीरस विषय है, उसमें सिर्फ साल को याद रखना पड़ता है, किस साल किस राजा के द्वारा कौन सा युद्ध लड़ा गया, किस राजा का कब जन्म हुआ, कब मृत्यु हुई, इन्हीं सब बातों पे अधिक फोकस किया जाता था। लेकिन बच्चों अब समय बदल गया है, इतिहास के अध्ययन का जो है वो तरीका भी बदला है। तो वास्तव में जो इतिहास है वो अलग-अलग समय पर होने वाले परिवर्तनों के संबंध में बताता है कि पहले क्या था और अब क्या है, अतीत में चीज़ें किस तरह की थीं, अब उनमें क्या बदलाव आए हैं। मैंने अतीत का मतलब हुआ कि बीता हुआ समय, बीते हुए समय में चीज़ें कैसी थीं और आज कैसी हैं, तो ये एक महत्वपूर्ण चीज़ है। तो ये हर किसी को जानना चाहिए। अतीत और वर्तमान की तुलना के क्रम में हम तिथिवार घटनाओं का विवरण ढूंढते हैं इतिहास में। तो बच्चों, जैसा कि अभी मैं बता रहा था कि सत्रहवीं शताब्दी का कोई व्यक्ति एकाएक अकस्मात या किसी चमत्कार से वो आ जाए, तो बच्चों आप सत्रहवीं शताब्दी का मतलब समझ रहे हैं। सत्रहवीं शताब्दी का मतलब हुआ 1601 से लेकर के 1700 तक का 100 साल का समय। बच्चों, यदि सातवीं कक्षा की पढ़ाई का कुछ भी हिस्सा आपको याद है तो आप याद कीजिएगा कि दिल्ली के उस वक्त उस सौ साल के दौरान जो शासक थे उसमें जहांगीर थे, शाहजहां थे और औरंगजेब थे। तो इन्हीं तीन राजाओं के द्वारा यदि देखा जाए तो ये मतलब सत्रहवीं शताब्दी का जो है वो आकलन हम लोग कर सकते हैं। हालाँकि देश के अलग अलग प्रांतों में अलग अलग राजे महाराजे तो थे ही, लेकिन मूलतः समझाने की दृष्टि से मैं आपको बता रहा हूँ कि ये सत्रहवीं शताब्दी में ये तीन महत्वपूर्ण राजा मुगल राजा दिल्ली दिल्ली पर शासन कर रहे थे। तो बच्चों ध्यान दीजिएगा कि जैसा मैं बता रहा था सत्रहवीं शताब्दी के बारे में तो सत्रहवीं शताब्दी कहा जाएगा 1601 से लेकर के जो 1700 तक का समय है। तो क्या आप बता सकते हैं कि अभी कौन सी शताब्दी चल रही है? जी हाँ, अभी 2020 है ना, तो सन 2001 से लेकर के 2100 तक का जो समय होगा उसको हम लोग कहेंगे 21वीं शताब्दी। इसका मतलब ये हुआ कि हम लोग 21वीं शताब्दी में जी रहे हैं, ठीक है। और ये जो बात है 1601 से 1700 के बीच की बात हम अभी कर रहे हैं। बच्चों, सोलह सत्रहवीं शताब्दी का कोई आपको ऐसा भवन, कोई ऐसा महल या कोई ऐसी चीज याद आती है जो सत्रहवीं शताब्दी में बनी हो? ऐसा कुछ आपको स्मरण में है? होना चाहिए। देखिए बच्चों, जैसा कि मैं अभी बता रहा था कि इस दौर में तीन मुगल राजाओं का दिल्ली पर शासन था, एक जहांगीर, एक शाहजहां, एक औरंगजेब। बच्चों, मैं आपको बता दूँ कि आज जो आगरा में ताजमहल है वो 1631 में बनना शुरू हुआ था और सोलह में बनकर तैयार हुआ था। तो सोलह का जो बना हुआ ताजमहल है वो तो आज भी है। तो यदि वो व्यक्ति वो चमत्कार से अभी उत्पन्न हो जाए, सत्रहवीं शताब्दी का व्यक्ति, तो वो ताजमहल तो कम से कम देख पाएगा। हालाँकि उस समय का कोई व्यक्ति उसको नहीं मिलेगा, उस समय के मकान नहीं मिलेंगे, उस तरह के जो खेत खल खेत खलिहान थे वो कुछ भी देखने को नहीं मिलेंगे। मिलेगा क्या कि उसी तरह की और भी कुछ चीजें मिल सकती हैं उस जमाने का, कोई बड़ा महल और कोई कुछ ऐसे भी महल हो सकते हैं जो भग्नावशेष में, खंडहर में तबलीत हो तबलीग हो चुके हैं, ऐसा हो सकता है, तब्दील हो चुके हैं। बच्चों, इस पाठ के घटनाक्रम को हम कुछ और आगे बढ़ाते हैं। इस पाठ में आगे ये है कि इसमें ये बताया गया है कि जब भारत में अंग्रेज पहले पहले आए, जैसा कि आप सातवीं कक्षा में ये बात पढ़ चुके हैं कि सत्रह में पलासी की लड़ाई में सिराजुद्दौला की हार हुई और उसके बाद अंग्रेजों का शासन भारत में, भारत नहीं कहना होगा, बंगाल में शुरू हो गया। तो बंगाल के जो पहले गवर्नर जनरल थे वो रॉबर्ट क्लाइव थे। तो रॉबर्ट क्लाइव ने एक बच्चों, जब रॉबर्ट क्लाइव भारत के गवर्नर जनरल हुए तो उनके द्वारा एक अंग्रेज विद्वान ज्योग्राफर यानी कि भूगोल के जानकार व्यक्ति जिनका नाम था जेम्स रेनेल, उनको आमंत्रित किया गया था भारत का मानचित्र बनाने के लिए। तो बच्चों, इतिहास में जेम्स रेनेल का नाम बहुत महत्वपूर्ण है और इनका इनका नाम काफी श्रद्धा के साथ लिया जाता है, इसलिए कि जेम्स रेनेल ने ही भारत का पहला मानचित्र बनाया था। और बच्चों, मैं आपको बता दूं कि आज भी जेम्स रेनेल का जो मानचित्र भारत के लिए, भारत का जो बनाया गया था वो लगभग लगभग सही है। बच्चों, उस जमाने में बहुत कम सुविधाएं थीं, उतना अधिक वैज्ञानिक अनुसंधान और विकास नहीं हुआ था। उसके बावजूद भी जो जेम्स रेनेल ने भारत का जो मानचित्र बनाया था वो काफी सही बना था। तो जेम्स रेनेल के द्वारा जो मानचित्र बनाया गया था वो एक बुक के शक्ल में था, एक किताब के समान था। तो उसका जो फ्रंट पेज था वो कुछ इस प्रकार था। बच्चों, आप देख रहे हैं ये जेम्स रेनेल के द्वारा जो बनाया गया था भारत का मानचित्र, देखिए यहाँ हिंदुस्तान लिखा हुआ है, ये उस मानचित्र का ये फ्रंट कवर पेज है। यहाँ लिखा हुआ है जेम्स रेनेल द्वारा तैयार किए गए भारत के पहले नक्शे का आवरण चित्र, जिसमें ब्राह्मण ब्रिटेनिया को शास्त्र उपहार के रूप में दे रहे हैं। भारत के पहले नक्शे को तैयार करने का काम रॉबर्ट क्लाइव ने जेम्स रेनेल को दिया था। बच्चों, चलिए अब कुछ सवाल भी पूछते हैं आपसे। पहला सवाल कि जेम्स रेनेल ने भारत का नक्शा कब बनाया था? सत्रह सौ बिरासी, अठारह सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सैंतालीस कि सोलह सौ? सोलह सौ तो बिल्कुल भी नहीं, उन्नीस सौ सैंतालीस में तो देश आजाद हुआ था, अठारह सौ सत्तावन तो काफी बाद का समय है, तब तक तो भारत, पूरे भारत पे लगभग अंग्रेजों का अधिकार हो गया था। तो इसलिए सही उत्तर है सत्रह सौ बेरासी, इसको आपको याद रखना है। और तीसरा सवाल है कि बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका सही उत्तर है रॉबर्ट क्लाइव।
बच्चों, स्क्रीन पे जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये जेम्स रेनेल की तस्वीर है और जेम्स रेनेल ने ही भारत का पहला नक्शा बनाया था। बच्चों के मन में ये चल रहा होगा कि पता नहीं भारत का पहला नक्शा कैसा बना होगा, सही बना होगा भी या नहीं। बच्चों, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ये जेम्स रेनेल के द्वारा बनाया हुआ पहला नक्शा है और काफ़ी कुछ आज के नक्शे के समान है। देखिए, इसमें श्रीलंका जो नीचे की ओर है उसकी स्थिति भी बिल्कुल स्पष्ट है। बहुत साफ सुथरा नहीं है बच्चों, लेकिन सत्रह सौ बेरासी का बना हुआ जो नक्शा है वो आज भी ब्रिटिश लाइब्रेरी में सुरक्षित है, जिसको हम लोग देख सकते हैं। बच्चों, अब जो स्क्रीन पे आप तस्वीर देख रहे हैं ये रॉबर्ट क्लाइव की तस्वीर है। ये बंगाल के पहले गवर्नर जनरल हुए और इन्हीं के द्वारा प्लासी की लड़ाई में सिराजुद्दौला की हार हुई थी। उसके बाद अंग्रेजों अंग्रेजों ने इनको बंगाल का पहला गवर्नर जनरल बनाया था। तो ये हैं रॉबर्ट क्लाइव।
बच्चों, आगे आप, आगे भी आप पढ़ना जारी रखेंगे। देखिए, यहाँ आगे है, दैनिक जीवन में हम अपने आसपास कई वस्तुओं को देखते हैं, लेकिन प्रत्येक वस्तु की ऐतिहासिकता को लेकर मन में कोई प्रश्न नहीं उठता है। हमें लगता है कि ये चीज़ें लंबे अरसे से ऐसी होगी। हालाँकि कभी-कभी हम कुछ चीज़ों को देखकर हैरत में पड़ जाते हैं, उन्हें देखकर खुशी महसूस होती है। मन में उस वस्तु की ऐतिहासिक जानकारी प्राप्त करने की जिज्ञासा भी उत्पन्न होती है। उदाहरण के रूप में बस स्टैंड की एक दुकान पर बस स्टैंड की एक दुकान पर किसी व्यक्ति को चाय पीते देख इस तथ्य पर हैरानी हो सकती है कि दुनिया में लोगों ने चाय पीना कब से शुरू किया होगा, सबसे पहले कहाँ और कैसे चाय की शुरुआत हुई होगी। आकाश में उड़ते हवाई जहाज को देखकर भी मन में यह प्रश्न उठता है कि लोगों ने हवाई सफर की शुरुआत कब से की होगी। हवाई जहाज जब नहीं था तो लोग दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक लंबी दूरी कैसे तय करते होंगे। गर्मी के दिनों में पंखा हमें काफ़ी सुकून देता है, इसकी शुरुआत के पीछे भी एक कहानी छुपी है। घरों में रोशनी के लिए बिजली के बल्ब को जलते देखकर भी प्रश्न उठ सकता है कि इसे किसने और कब बनाया होगा। तो बच्चों, प्रत्येक विषय पर कुछ ना कुछ कौतूहल है और हमारे मन में यह जानने की इच्छा उत्पन्न होती है कि वो चीज़ें कब बनी, कब से हैं अस्तित्व में और उसका क्या इतिहास है। तो बच्चों, इतिहास एक मज़ेदार विषय है और हम लोग शुरू कर चुके हैं आठवीं कक्षा के इतिहास को पढ़ना। तो यह हमारा दूसरा वीडियो था। तो आज वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। बच्चों, आप लोग भी स्टार्टिंग से शुरू करते हुए।